अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं Peri peri bites. मेरी रेसिपी की इंग्रेडिएंट्स लिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होती है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। इसके लिए मैंने लिया हुआ है jelepeno papers. ये मैंने स्वीट वाले लिए हुए हैं, ये बहुत ज़्यादा तीखे नहीं होते। आप चाहे तो कढ़ाई वाली मिर्ची जो बुलेट चिली होती है वो भी ले सकते हैं। इसको मैंने बीच में से कट लगा दिया। इसके अंदर मैंने जो छोटी वाली चम्मच होती है उसे सारे बीज निकाल लिए और ये मैंने क्लीन कर लिया है। जो थोड़े बहुत हैं वो भी मैं निकाल लूँगी इस तरह से। ये निकल गए सारे। अगर आप बुलेट चिली लेते हैं जो कढ़ाई में डलती है वो वो समटाइम्स थोड़ी तीखी होती है, तो आप उसको जब ये हो जाएगा कट लगाने के बाद, उसके बाद उसको थोड़ी देर सिरके वाले पानी में भिगो दे ताकि उसकी थोड़ी तिखास निकल जाए, जो स्पाइसीनेस होती है वो निकल जाए। और फिर उसको वाइप करना होगा आपने, क्योंकि ये स्वीट वाला है तो मैंने इसको इसी तरह से रखा हुआ है। इसकी फीलिंग के लिए हमें चाहिए, मैंने लिया हुआ चिकन, एक चिकन थाई ली हुई थी, बोनलेस थी मेरे पास। इसके अंदर मैंने एक हरी मिर्ची, एक जवा लहसुन का और पाव इंच जितना जिंजर, इसको चॉप करके मिक्स करके इसके अंदर मैंने बॉयल करने रख दिया। उसके अंदर मैंने डाला था हाफ टी स्पून जितना soya sauce और नमक अपने टेस्ट के हिसाब से और सोडा बाइकार्ब ताकि ये स्वीट थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। और इसको मैंने ठंडे होने के बाद श्रेड कर लिया। इसको मैंने पानी इसी में सुखाया था, ज़रा सा पानी डाला था, इसी में पानी सूख जाएगा तो ये सॉफ्ट रहेगी, वरना इसका फ्लेवर ख़त्म हो जाएगा। उसके अलावा हमें फीलिंग में चाहिए, मैंने लिया हुआ है बॉयल आलू, क्योंकि मुझे ज़्यादातर मैदे वाली फीलिंग अच्छी नहीं लगती तो मैं मैदा बहुत कम लूँगी। और एक छोटी साइज़ का आलू लिया हुआ था, उसको मैंने बॉयल कर लिया और उसको बारीक सा श्रेड कर लिया है। पानी से या तो दूध से, जिससे भी आपको वाइट सॉस बनाना है वो मैंने दूध लिया हुआ है, जितनी ज़रूरत होगी वो मिलाऊंगी मैं। मैंने मैदा लिया हुआ है तकरीबन पौना टेबल स्पून जितना मैंने मैदा लिया हुआ है। एक स्लाइस मैंने mozzarella cheese ली हुई है। आपको अगर चीज़ ज़्यादा पसंद है तो आप आलू नहीं मिलाएं, मुझे चीज़ भी कम पसंद है इस वजह से मैं थोड़े से आलू मिला रही हूँ ताकि फ्लेवर आए और बाइंडिंग हो जाए इसकी। तो मैंने एक स्लाइस चीज़ ली हुई है और एक मैंने ये ब्लॉक वाली चीज़ ली हुई है, इसको मैं बाद में मिलाऊंगी। इसमें स्पाइसेस में चाहिए हमें पाव टी स्पून जितने लाल मिर्चों का पाउडर, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से, black pepper powder मैंने लिया हुआ है हाफ टी स्पून। और ये मिक्स हर्ब मेरे पास थे, इटालियन मिक्स हर्ब का जो आता है आ, वो मैंने लिया हुआ है तकरीबन पौना टीस्पून जितना, और एक टीस्पून जितनी हरा धनिया। और जब ये सब हो जाएगा, कूल डाउन हो जाएगा, इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मेयोनीज़, तकरीबन एक से पौना टेबल स्पून जितना मेयोनीज़। coating के लिए हमें चाहिए Corn flour, ड्राई है ये, Bread crumbs और Egg. ये वाला है ये मिक्स अप, ये जो मिक्स सीजनिंग है ये ये वाली है। अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है, आपको ये नहीं मिलता, तो आप इसके अंदर थोड़े से ऑरिगेनो, थोड़ी सी रोज़मेरी और थोड़ा सा थाइम भी मिला सकते हैं अगर आपको मिलाना चाहे तो, वरना ये स्किप भी कर सकते हैं। ओनली लाल मिर्ची और ब्लैक पेपर से भी हो जाएगा। मैंने इसके अंदर एक टेबलस्पून जितना ऑयल लिया। इसके अंदर मैं एक चॉप लहसुन डालूंगी। ये मैंने इंग्रेडिएंट्स लिस्ट में नहीं बताया था, मैं भूल गई थी, लिख दूंगी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये हल्का सा हो जाएगा, इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़ा सा मैदा। तकरीबन मैंने मिलाया होगा वन टीस्पून जितना, ज़्यादा मैं नहीं मिलाऊंगी क्योंकि मैं आलू के साथ इसको थोड़ा थिकन करूंगी। इसमें से खुशबू आना स्टार्ट हो जाएगी, मेहंदी में से खुशबू आना स्टार्ट हो जाएगी। हम इसमें डाल देंगे आलू। आलू थोड़ा सा मिक्स होगा, इसके बाद हम इसमें डाल देंगे दूध। बहुत ज़्यादा नहीं मिलाना है, बस इतना काफ़ी है। तकरीबन मैंने दो टेबलस्पून जितना मिलाया होगा इसमें। ये मिक्स होने के बाद इसमें हम डाल देंगे चिकन और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और साथ ही हम इसमें डालेंगे हमारी जो चीज़ थी वो। ये हमारी फीलिंग इस तरह से एक डो फॉर्म में हो जाएगी। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमारे सीजनिंग स्पाइस है वो सारे पाउडर मसाले, और इसको मिक्स करके मैं फ्लेम ऑफ कर दूंगी। और अब मैं इसको कूल डाउन होने दूंगी इसी तरह से। ये कूल डाउन हो गया है। अब मैं इसके अंदर मिला दूंगी ये हमारी चीज़ क्यूब एक और तकरीबन एक tbsp जितना मेयोनीज़। इसको मैं मिक्स कर लूँगी। ये हमारी फीलिंग रेडी हो चुकी है। अब हम सारी इसमें डाल देंगे, जितनी डल सकती है वो फिल कर देंगे इसको अच्छे से। बहुत ज़्यादा नहीं करनी है वरना ये फिर बंद नहीं होगा। एक्सेस निकाल लेंगे हम इसको बराबर से बंद करके। हमें लगेगा कि हाँ ये इतनी पूरी प्रॉपर हो गई है, इसका मतलब ये सही है। इस तरह से ये देखिए पूरा सही से बंद हो रहा है ना। देखो एक्सेस है वो निकाल दो। इस तरह से सारी भर लेंगे हम। ये हमारी सारी मिर्चें हो गई है इस तरह से। ये मिर्ची आप fresh ला के ही बनाइएगा। अगर आप बासी होगी फ्रिज में रखकर दो तीन दिन बाद तो ये थोड़ी हार्ड हो जाएगी। जब आप खाएंगे तो थोड़ी हार्ड फील होगी, वो मज़े की नहीं लगेगी। तो fresh वाली ही बनाइएगा। अब इसको हमने सबसे पहले Egg में डिप करना है ताकि ये बाइंडिंग हो जाए। इसके बाद Corn flour में, ताकि जो एक्सेस है वो इसके ऊपर लग जाए और पूरा अच्छे से बाइंड हो जाए।
मैं इसे पहले सारी ये इस तरह से कर लूँगी। मेरा जो बैटर था इसके अंदर फीलिंग जो थी वो तकरीबन ये मैंने मिर्चें आठ बनाई हुई है, मगर वो जो फीलिंग थी वो बारह से चौदह मिर्चों की थी, तो मेरे पास थोड़ी बची हुई है। ये सारी मिर्चें एक बार हो गई है। अब मैं इसको वापस से इसके अंदर डिप करूँगी और फिर इसकी coating करूँगी Bread crumbs की, ताकि ये अच्छे से कोट हो जाए और बाइंड हो जाए। ये सारी मिर्चें मेरी हो गई। अब मैं इसको फ्रीज़र कर दूँगी थोड़ी देर, तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट।
मैंने गरम ऑयल में डायरेक्ट फ्रीज़र में से निकाल के मिर्ची डाल दी और फुल फ्लेम है मेरी। ये कलर हो जाएगा, इसका मतलब ये रेडी है।
ये रेडी हमारे peri peri bites. I hope आप ट्राई करेंगे, आपको ज़रूर से पसंद आएगा। Thanks for watching.